हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? स्वागत करती हूँ मैं आपका अपने चैनल Hariyali aur Thali में। ये हैं पालक के सीड। ये आपको आसानी से किसी भी जहाँ पे बीज मिलती है उन शॉप में मिल जाएंगे। मैंने अपनी छत पे बहुत सारा पालक ग्रो किया हुआ है, जिसमें से कुछ मैं आपको अभी दिखाऊंगी। ये पालक मैंने सारे जितने भी वेस्ट सामान होता है उसी में ग्रो किया हुआ है। ये एक सिंपल खाली गत्ते की पेटी है जो जिसमें ऑनलाइन सामान आता है वो वाली। इस पेटी के बाहर और अंदर मैंने दोनों तरफ प्लास्टिक से इसे रैप कर दिया है, जिससे कि ये पानी से भीगे ना। ये गत्ते की पेटी मेरी लगभग एक साल से चल रही है और मैं इसमें हमेशा पालक उगाती हूँ। अभी मैंने इसमें पालक और धनिया उगाया हुआ है जो काफ़ी अच्छे से ग्रो कर रहा है। और ये दूसरा वाला मैंने उगाया है जिसमें नर्सरी से हमारे प्लांट आते हैं वो वाली थैली। इस वाले, उम, पालक को उगाए हुए अभी मेरे सिर्फ पंद्रह दिन हुए हैं और ये काफ़ी अच्छे से ग्रो कर रहा है। मैंने इसी तरह सारे पालक अपनी जो वेस्ट थैलियाँ होती हैं उनमें ग्रो किए हुए हैं। पालक को आप हर सीजन में ग्रो कर सकते हैं। ये भी मैंने, उम, एक पैकेट में ही ग्रो किया हुआ है। इस, अ, पालक को भी पंद्रह से बीस दिन हो गए हैं लगभग ग्रो किए हुए और ये अब अच्छे से ग्रो हो चुका है। पैकेट्स में भी पालक काफ़ी अच्छे से ग्रो हो जाता है। बस आप इसमें आधी मिट्टी आधी कंपोस्ट डालें, ये तभी अच्छे से ग्रो करेगा, क्योंकि छोटी सी जगह में अगर हमें ज़्यादा प्लांट उगाने हैं तो हमें कंपोस्ट ज़्यादा डालनी पड़ती है। पालक के सीड आप किसी भी जहाँ पे बीज मिलते हैं उस शॉप में आसानी से मिल जाते हैं, या फिर आप ऑनलाइन भी इन्हें मंगा सकते हैं। पालक के सीड हमें दस से पंद्रह रुपये में काफ़ी अच्छे से मिल जाते हैं। सबसे ख़ास बात ये रहती है पालक ग्रो करने में, ये आप हर सीजन में आसानी से ग्रो कर सकते हैं। उसी तरह मैंने ये मेथी भी ग्रो की हुई है। ये एक प्लास्टिक का वेस्ट डब्बा था, मैंने उसी में इसे ग्रो किया हुआ है। तीन से चार बार मैं इसे कट करके सब्जी बना चुकी हूँ और ये फिर अब तैयार हो चुकी है। दाना मेथी जो आप घर पे यूज करते हैं खाने पे, उसी को आप ग्रो कर सकते हैं, वो काफ़ी आसानी से ग्रो हो जाती है। इसी तरह आप भी छोटी सी जगह पे अच्छे से हरी सब्जी ग्रो कर सकते हैं। ऑर्गेनिक तरीके से घर पे उगाई हुई सब्जी खाने में काफ़ी अच्छी लगती है। इसी तरह इसे आप भी उगाइए और खाइए। वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब करिएगा। Thank you.